Hey guys, welcome to the 34th lecture of the chapter Body Fluids and Circulation. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम lymphatic system के बारे में जानेंगे। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। Lymphatic system है क्या? देखिए, lymphatic system comprises of following parts: lymph, lymph vessels and lymph nodes. ये आपका बॉडी है और इस बॉडी में यहाँ पे हार्ट है, ठीक है, और यहाँ आजू बाजू पूरा lymphatic system को रिप्रेजेंट किया गया है, दिखाया गया है। देखो, अभी तक हम क्या पढ़ के आए? अभी तक हमने body fluid fluid and circulation में पढ़ा है कि हमारे बॉडी में एक फ्लूइड पाया जाता है जिसे हम कहते हैं ब्लड, ठीक है, और ये ब्लड जो है फ्लो करता है ब्लड वेसल्स के थ्रू, ठीक, और जो ऑर्गन जो होता है जो ब्लड का Circulation में मदद करता है वो है हार्ट, ठीक है। तो इसे हम कह रहे हैं blood vascular system, blood vascular system, ठीक है, ब्लड Circulatory system बोल लो, जिसमें ब्लड होता है, ब्लड वेसल्स होते हैं और एक ऑर्गन होता है हार्ट, ठीक। अब ये ब्लड वैस्कुलर सिस्टम हमारे बॉडी में है, हमने इस चीज को अच्छे से पढ़ा है, राइट। अब हम बात करने वाले हैं lymphatic system की। Lymphatic system की ज़रूरत क्यों पड़ी जब हमारे बॉडी में ऑलरेडी ब्लड वैस्कुलर सिस्टम था, ब्लड से हमारे बॉडी के सेल्स को, टिश्यूज़ को, ऑर्गन तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंच रहा था, न्यूट्रिएंट्स भी मिल रहा था इस ब्लड के थ्रू हमारे बॉडी ऑर्गन्स को, ठीक है, बॉडी सेल्स को, ऑलराइट, न्यूट्रिएंट्स मिल रहा था ब्लड के थ्रू, ऑक्सीजन मिल रहा था, और जो हमारा जो सेल जो टिश्यू सी ओ टू बनाते हैं वो सी ओ टू ब्लड में आता था, ब्लड डीऑक्सीजनेटेड होता था, वेन डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट तक लाता था, हार्ट डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स तक लेके जाता था, और लंग्स से फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से सी ओ टू लंग्स तक जाता था, और लंग्स और फिर हम सी ओ टू को लंग्स से एक्सहेल कर देते थे, तो बॉडी से हम सी ओ टू को निकाल भी देते थे, जो कि हार्मफुल होता है सी ओ टू। ये सब के होने के बावजूद भी lymphatic system की क्यों जरूरत पड़ी, ये हम थोड़ी देर में समझेंगे अभी, ठीक। अभी के लिए इतना ध्यान रखो, जो lymphatic system होता है, lymphatic system, इस lymphatic system में जो फ्लूइड इन्वॉल्व है उसे हम कहते हैं लिम्फ। जैसे ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में जो फ्लूइड था वो है ब्लड, तो हमारे बॉडी में एक तो फ्लूइड आपको ब्लड देखने को मिलेगा और साथ ही साथ लिम्फ देखने को मिलेगा। ब्लड फ्लो करता है ब्लड वेसल्स के थ्रू, वैसे लिम्फ फ्लो करते हैं लिम्फ वेसल्स के थ्रू, ठीक है, ओके। और ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में आपको पता है एक ऑर्गन होता है हार्ट, ठीक है, हार्ट। उसी तरीके से lymphatic system में लिम्फ नोड्स होते हैं, लिम्फ नोड्स, ठीक है। लिम्फ नोड्स का अपना एक फंक्शन है, वो भी हम देखने वाले हैं। लिम्फ नोड्स होते हैं, ओके। जैसे एक लिम्फ नोड है उसका नाम है स्प्लीन, उसकी बात हम आगे चर्चा करने वाले हैं। ये रहा, ये देखो, ये स्प्लीन है, ठीक है। यहाँ पे हार्ट है ब्लड वैस्कुलर सिस्टम का, और lymphatic system का एक नोड है लिम्फ नोड, जिसे हम कहते हैं स्प्लीन।
ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इस lymphatic system को अच्छे से समझते हैं। तो moving on to the next slide student, हम बात करने वाले lymphatic system की। देखिए ये है आर्टरी, आर्टरी से आगे निकली है कैपिलरीज, ठीक है। आर्टरी जो है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है, ठीक। देखो हमें पता है आर्टरी जो होती है वो आगे जाके डिवाइड होती है आर्टरियोल्स में, ये आर्टरियोल्स है, ठीक है, ये आपका आर्टरी है, ये आर्टरियोल्स है। आर्टरियोल्स आगे जाके डिवाइड हो जाते हैं कैपिलरीज में, ये कैपिलरीज है। मैं यहाँ सीधा आर्टरी से कैपिलरी बना दिया और बीच में आर्टरियोल्स है, समझ लीजिएगा इतना, ठीक है, ओके। ये मत सोचिएगा कि सर को आता ही नहीं है, आर्टरी से सीधा कैपिलरीज निकाल दिया, नहीं, मुझे पता है आर्टरी से आर्टरियोल बनता है, फिर आर्टरियोल से कैपिलरीज। उसी तरीके से वेन्यूल से जो कैपिलरीज है वो आगे जाके वेन्यूल्स में खुलती है और वेन्यूल्स जो है वो वेन में खुलता है, ठीक है, ये भी मुझे पता है, ठीक। बट मैं यहाँ पे आसान करने के लिए बता रहा हूँ कि आर्टरी जो है आगे जाके डिवाइड हो गई है कैपिलरीज में, ठीक है, आसान रखने के लिए चीज़ों को। अब देखिए यहाँ पे फिर मैंने वेन बनाया, ठीक है, वेन, ऑलराइट। ये जो कैपिलरीज है ये आगे जाके वेन्यूल्स में खुलती है और वेन्यूल्स जो है वो वेन में ओपन होता है, ठीक। तो यहाँ पे कैपिलरीज है, मैंने दिखा दिया कैपिलरी सीधा वेन में ओपन हो रही है, ये रही वेन। वेन जो होती है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है और हार्ट तक लेके जाती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, हार्ट तक, ठीक है। चलो इतनी बात है क्लियर। यहाँ पे ये कैपिलरीज है, ओके, कैपिलरीज है, कैपिलरीज का नेटवर्क है, कैपिलरी बेड है, इसे आप कैपिलरी का नेटवर्क बोलो, कैपिलरी बेड बोलो, एक ही चीज़ है, ठीक। अब देखिए यहाँ पे ऑर्गन है, ऑर्गन के सेल्स है। अब आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आ रहा है तो किसी ऑर्गन तक, किसी टिश्यू तक, सेल तक ही लेके आ रहा होगा ना। तो ये ऑर्गन है, यहाँ पे देखो ये बहुत सारे सेल्स है और बहुत सारे सेल को हम आपस में टिश्यू कह देते हैं, ठीक है। ऑर्गन के ये रहे सेल्स, ओके। एक ऑर्गन है, लेट्स से एक ऑर्गन है एक्स, ठीक है, इस ऑर्गन तक ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आ रहा है आर्टरी, ठीक है, और आर्टरी आगे बढ़ गया कैपिलरीज में। आपको पता है आर्टरी जो होता है, आर्टरी जो होता है, आर्टरी से जो ब्लड फ्लो करता है वो ब्लड बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाता है आर्टरी के इलास्टिक वॉल पर, जिसे हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। वेन में उतना ज़्यादा ब्लड का प्रेशर नहीं होता क्योंकि वेन का जो ल्यूमन होता है वो वाइड होता है, लेकिन आर्टरी का जो ल्यूमन होता है वो नैरो होता है, छोटा सा ल्यूमन होता है। तो जो ब्लड फ्लो करता है आर्टरी के थ्रू, वो ब्लड आर्टरी के वॉल पे प्रेशर लगा रहा है। तो ये जो ब्लड है ये हाई प्रेशर से फ्लो करता हुआ आ रहा है आर्टरी से, ठीक है, आर्टरी के इलास्टिक वॉल पे प्रेशर लगाते हुए आ रहा है।
अब आपको पता है कैपिलरीज में से छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, परफोरेशंस होते हैं, राइट, छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, ठीक है, पोर्स होते हैं, परफोरेशंस होते हैं। अब ये जो पोर्स है, देखो आर्टरी से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है और ये ब्लड किसमें रिच है, ऑक्सीजन में रिच है, ठीक है। साथ ही साथ ये ब्लड न्यूट्रिएंट्स में रिच है, यानी कि इस ब्लड में ग्लूकोज प्रेजेंट है और यही जो न्यूट्रिएंट है, जो ग्लूकोज है, वो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड इन सेल्स को देगा। सेल्स को ग्लूकोज की ज़रूरत होती है ना, जिससे ये जो सेल्स है वो एनर्जी बनाती है, ठीक है। तो जो ग्लूकोज मिलता है सेल्स को वो ब्लड के थ्रू ही मिलता है। तो ये oxygenated blood rich in nutrients like glucose and rich in oxygen. अब ये ब्लड जैसे यहाँ आया कैपिलरीज में, हाई प्रेशर से आ रहा था, तो जो ब्लड का जो प्लाज्मा होता है और ब्लड के जो डब्ल्यूबीसी होते हैं वो ऐसे कैपिलरी के जो परफोरेशन है उससे बाहर निकलकर आ जाते हैं, ठीक है, बाहर आ जाते हैं। साथ ही साथ ग्लूकोज जो न्यूट्रिएंट है वो भी आ जाता है, ठीक है। ब्लड जो होता है, ब्लड, ब्लड के कंपोनेंट्स बोलो क्या क्या है। एक तो प्लाज्मा है, प्लाज्मा, ठीक है, liquid part of the blood, और फिर ब्लड का एक और कंपोनेंट है formed element, solid part of the blood, formed elements. Formed elements में क्या क्या आता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, ठीक है, ये सारी चीजें मिलकर ब्लड बनाती है, ठीक है। ब्लड में ये सारी चीजें प्रेजेंट होती है। तो जब ब्लड यहाँ से फ्लो हो रहा होता है कैपिलरीज से, तो इन पोर्स से ब्लड का जो प्लाज्मा हिस्सा होता है ना, प्लाज्मा लिक्विड हिस्सा जो कि लिक्विड होता है, वाटर होता है एक तरीके से, वाटर बोल लो, 90 टू 92% प्लाज्मा जो है वो वाटर है, ठीक है। तो जो प्लाज्मा है वो बाहर आ जाता है, बाहर आ गया प्लाज्मा, ठीक है, प्लाज्मा कहाँ आ गया, बाहर आ गया। साथ ही साथ डब्ल्यूबीसी आ गई, प्लाज्मा आ गया, डब्ल्यूबीसी आ गया, ठीक है। और साथ ही साथ क्या आ गया, ब्लड में ग्लूकोज प्रेजेंट था, न्यूट्रिएंट रिच ब्लड था, तो ग्लूकोज भी बाहर आ गया। ब्लड का कौन कौन सा हिस्सा बाहर नहीं आया, एक तो आरबीसी और प्लेटलेट्स। आरबीसी और प्लेटलेट्स नहीं आएंगे, आरबीसी और प्लेटलेट्स इसी कैपिलरीज में रहेंगे, क्योंकि आरबीसी का जो साइज होता है वो बड़ा होता है, वो इस छोटे से पोर से स्क्वीज नहीं कर पाते हैं। प्लेटलेट्स भी इस छोटे से पोर से स्क्वीज नहीं कर पाते हैं, ठीक है। प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी और साथ ही साथ ब्लड में जो कुछ छोटे-छोटे प्रोटीन्स होते हैं ना, छोटे-छोटे proteins, small proteins, small size के जो प्रोटीन्स होते हैं वो भी स्क्वीज करके बाहर आ जाते हैं। लार्ज प्रोटीन्स नहीं आ पाएंगे क्योंकि लार्ज प्रोटीन का साइज बड़ा है, इन पोर से लार्ज प्रोटीन्स नहीं निकल पाएंगे, ठीक। तो इतनी बातें क्लियर हुई, ठीक है। अब देखो जो ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज, ग्लूकोज को तो सेल ले लेगा, सेल जो है वो ग्लूकोज को ले लेगा, ठीक है, क्योंकि सेल को ग्लूकोज की जरूरत है, ठीक। तो बचा क्या, प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी बचा। ये जो प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी है इन्हीं को ही हम एक साथ कहते हैं लिम्फ। लिम्फ क्या होता है, plasma plus WBC, plasma plus WBC को ही हम लिम्फ कहते हैं, ठीक है।
ये जो लिम्फ होता है, लिम्फ फ्लूइड रिलीज्ड आउट, ये जो रिलीज्ड आउट बाहर आया है कैपिलरीज से, plasma plus WBC is called interstitial fluid. इसे ही हम इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कहते हैं। Lymph is also known as interstitial fluid और टिश्यू फ्लूइड, ठीक है। देखो लिम्फ क्या होता है, प्लाज्मा प्लस डब्ल्यूबीसी, यहाँ पे मैंने नीचे लिख दिया प्लाज्मा प्लस डब्ल्यूबीसी, इसी को हम लिम्फ कहते हैं। या फिर हम लिम्फ को ऐसे भी लिख सकते हैं कि ब्लड में से आरबीसी और प्लेटलेट्स को माइनस कर दो, ब्लड में से आरबीसी, ये जो आरबीसी है और प्लेटलेट है इसको माइनस कर दो तो क्या बचेगा, डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा। और डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा जो है उसी को ही तो हम लिम्फ कहते हैं ना। तो लिम्फ को आप इस तरीके से भी कह सकते हो कि lymph equals to plasma plus WBC या lymph equals to blood minus RBC and platelets. Blood में से आरबीसी प्लेटलेट निकाल दो, प्लाज्मा डब्ल्यूबीसी बचेगा, वही तो है लिम्फ, ठीक है, वही तो है लिम्फ। बात समझ में आ रही है? चलो थोड़ा गंदा हो गया, मैं मिटा देता हूँ। हाँ, अब देखिए ये क्या है, लिम्फ। लिम्फ को ही हम इंटरस्टिशियल फ्लूइड या टिश्यू फ्लूइड कहते हैं। तो यहाँ पे पूरा लिम्फ भरा हुआ है, ओके। अब देखिए इसी टिश्यू फ्लूइड के थ्रू गैसेस का एक्सचेंज होगा। जो कैपिलरीज में जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड थी उससे CO2 आ जाएगी इस टिश्यू फ्लूइड में, और सॉरी O2 आ जाएगी, ऑक्सीजन रिच ब्लड है ना, तो जो ब्लड से जो ऑक्सीजन था वो डिफ्यूज करके डिफ्यूजन के प्रोसेस से आ जाएगा इस टिश्यू फ्लूइड में, और फिर इस ऑक्सीजन को ये टिश्यू जो होते हैं, जो सेल्स होते हैं वो ले लेगा। और टिश्यू जो अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी के समय CO2 बनाई थी, उस CO2 को ये जो सेल्स है, ये टिश्यू है जो सेल्स है, वो रिलीज कर देगी इस टिश्यू फ्लूइड में, और फिर ये CO2 चला जाएगा कहाँ, कैपिलरीज में। कैपिलरीज में एंटर करेगा, तो जैसे ही CO2 कैपिलरीज में एंटर करेगा तो जो ब्लड होगा वो कैसा हो जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हो जाएगा, ठीक है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे प्रेजेंट होती है, इन कैपिलरीज के साथ साथ प्रेजेंट होती है lymph capillaries. Just along this capillaries lymph की कैपिलरीज भी प्रेजेंट होती है, लिम्फ की कैपिलरीज, ठीक है। अब ये लिम्फ कैपिलरीज क्यों प्रेजेंट होती है, इस चीज को ध्यान से सुनो। एक बार के लिए मैं इस चीज को हटा रहा हूँ, लिम्फ कैपिलरीज को हटा रहा हूँ। मान लो 100 ml ऑक्सीजनेटेड ब्लड आर्टरी से आ रहा था ताकि इस ऑर्गन को ऑक्सीजन मिले, ठीक है। ब्लड आया आया आया, ब्लड का जो प्लाज्मा था, डब्ल्यूबीसी था, वो तो कैपिलरी से बाहर निकल गया, और फिर जो यहाँ पे जो ब्लड था वो डीऑक्सीजनेटेड हो गया, CO2 अंदर आ गया, ठीक है, गैसियस एक्सचेंज हो गया। और वेन से जब जो ब्लड फ्लो कर रहा है वो तो बस 90 ml ही है, मतलब 100 ml ब्लड आया था आर्टरी से और जा रहा है 90 ml, बाकी का 10 ml जो है वो तो प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी के फॉर्म में बाहर निकल गया।
ठीक है, जिसे हम लिम्फ कह रहे हैं। अब अगर ऐसा बार बार हो, हर बार 100 एम एल ब्लड आ रहा है, 90 एम एल जा रहा है, तो हर बार 10 एम एल ब्लड का घाटा हो जा रहा है, माइनस दस एम एल। तो इस तरीके से तो यार जो हमारे बॉडी में 5 से 6 लीटर ब्लड है वो तो कुछ समय बाद बचेगा ही नहीं। हर बार आर्टरी से वेन के थ्रू 100 एम एल जाएगा, 90 एम एल, तो यहाँ से 10 एम एल माइनस हो रहा है, <laughs> टोल टैक्स ले रहा है। टोल टैक्स होता है ना, टोल टैक्स जानते हो ना, जैसे हाईवे पे गाड़ी जाती है तो एक जगह से दूसरे जगह अगर तुम जा रहे हो तो बीच में बहुत सारे टोल प्लाजा होते हैं और तुमको टैक्स भरना पड़ता है अगर एक जगह से दूसरे जगह हाईवे में जा रहे हो। तो ये 10 एम एल टैक्स की तरह हर बार अगर माइनस दस एम एल होता रहेगा ब्लड फ्लो में, तब तो भाई हमारे शरीर में ब्लड का कमी हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे ये कमी ना हो, 100 एम एल था यहाँ 90 एम एल पहुंचा, तो ये कमी 10 एम एल का हो गया, ठीक है। क्यों हुआ? क्योंकि ब्लड में से प्लाज्मा डब्ल्यूबीसी निकल के बाहर आ गया, जो लिम्फ के फॉर्म में, लिम्फ जो जिसे हम लिम्फ फ्लूइड कह रहे हैं, लिम्फ फ्लूइड, ठीक है। तो कैपिलरीज के साथ साथ प्रेजेंट होती है lymph capillaries, lymph capillaries present होती है, ठीक है, लिम्फ कैपिलरीज। ये लिम्फ कैपिलरीज के अंदर क्या होता है, ये जो लिम्फ फ्लूइड है ये इस लिम्फ कैपिलरीज के अंदर एंटर करता है, ठीक है। ये जो लिम्फ फ्लूइड है ये इन लिम्फ कैपिलरीज के थ्रू एंटर करता है और लिम्फ कैपिलरीज आपस में मर्ज होकर लिम्फ वेसल बनाती है। ये लिम्फ वेसल है, दो लिम्फ कैपिलरीज मर्ज हो गई और एक कॉमन वेसल बन गया जिसे हम कहते हैं लिम्फ वेसल। तो इस लिम्फ कैपिलरीज से होते हुए, लिम्फ वेसल से होते हुए जो लिम्फ है हमारा, लिम्फ है हमारा वो वापस से वेन में आ जाता है। तो 90 एम एल इधर से आया था, जो 10 एम एल था वो भी आ गया, ठीक है। जो 10 एम एल यहाँ पे जो 10 एम एल लिम्फ था वो भी वेन में आ गया, तो वेन में फिर टोटल 100 एम एल ब्लड हो गया। और फिर यही ब्लड जो है आगे फिर चला जाएगा कहाँ, ओपन होगा वेना केवा में, वेना केवा से हार्ट के राइट एट्रियम में चला जाएगा। तो देखो लिम्फ आ रहा था लिम्फ वेसल से, जैसे ये लिम्फ वेसल वेन में एंटर करेगा ना, इस लिम्फ की जो खुद की एक आइडेंटिटी थी वो खत्म हो जाएगी, लिम्फ की आइडेंटिटी खत्म हो जाएगी जैसे ये लिम्फ वेन में एंटर करेगा, क्योंकि लिम्फ तो फिर ब्लड के साथ मिल जाएगा। तो जब वेन में ये लिम्फ आ गया तो हम वेन में उस चीज को फिर ब्लड ही बोलेंगे, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, जो कि 100 एम एल हो जाएगा। लिम्फ फ्लूइड तब तक लिम्फ है जब तक वो लिम्फ कैपिलरीज और लिम्फ वेसल से फ्लो कर रहा है। जैसे ये लिम्फ वेन में एंटर किया, इस लिम्फ की आइडेंटिटी खत्म, इसका वजूद खत्म, ठीक है। जैसे ये लिम्फ वेन में एंटर किया, अब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के कैटेगरी में आ गया, ठीक है। 10 एम एल आया था, 90 एम एल इधर था, 100 एम एल वेन में ब्लड हो गया, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। बोलो बात समझ में आई, ठीक है। तो देखो इसीलिए ये लिम्फ कैपिलरीज और लिम्फ वेसल की जरूरत होती है ताकि हमारे शरीर में खून की कमी ना हो जाए, क्योंकि इन पोर से जब ब्लड हाई प्रेशर से आता है तो इन पोर से प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी बाहर निकल आते हैं। डब्ल्यूबीसी में भी कौन से डब्ल्यूबीसी, मेनली लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स, ठीक है, लिम्फोसाइट्स।
अब देखिए, अब सुनिए मेरी बात को। यहाँ पे प्रेजेंट होता है लिम्फ नोड। लिम्फ नोड एक गुच्छा है, प्रेजेंट है लिम्फ नोड, ठीक है। ये एक लिम्फ वेसल है, लिम्फ कैपिलरीज है। यहाँ पे एक और लिम्फ वेसल होगा, बहुत सारी लिम्फ वेसल आके मर्ज करेंगी, ठीक है। ये ऑर्गन एक्स था, ऑर्गन एक्स से लिम्फ कैपिलरीज, लिम्फ कैपिलरीज जा रही थी, लिम्फ वेसल, ठीक है। उसी तरीके से एक और ऑर्गन से, लेट्स से ऑर्गन वाई से लिम्फ वेसल आ रहा होगा और ये लिम्फ वेसल एल वी से मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ लिम्फ वेसल, ठीक है। और किसी ऑर्गन जेड से एक और लिम्फ वेसल आ रहा होगा। अब ये एक लिम्फ वेसल, दो लिम्फ वेसल, वन टू थ्री, तीसरा, तीन लिम्फ वेसल आपस में जहां मर्ज करेंगे वहां एक ऐसा गुच्छा बन जाएगा जिसे हम कहते हैं lymph node. Lymph node, lymph node ऐसा जगह जहां पे बहुत सारे लिम्फ वेसल आपस में आके से मर्ज कर रहे हैं, ठीक है। अब हमारे शरीर में एक ही ऑर्गन तो है नहीं, ये तो एक ऑर्गन के साथ ये पूरी कहानी चल रही है। उसी तरीके से दूसरे ऑर्गन, क्योंकि आप देखो ना यार, देखो ये देखो, जो लिम्फ वेसल है, जो lymphatic system है हमारे बॉडी के हर जगह प्रेजेंट है, हर जगह, ठीक है, हर जगह प्रेजेंट है, ठीक है, हर जगह प्रेजेंट है। तो इस तरीके से बॉडी के अलग अलग ऑर्गन से लिम्फ वेसल आ रही होगी और जहां वो मर्ज कर रही होंगी उसे हम कहते हैं लिम्फ नोड। ये जो लिम्फ नोड होता है यहाँ पे डब्ल्यूबीसी का मात्रा बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होता है। जब बहुत ज़्यादा अमाउंट में डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे डब्ल्यूबीसी, और डब्ल्यूबीसी के जो सेल्स होते हैं, जो कंपोनेंट्स होते हैं, आपको पता है वो इन्वॉल्व होते हैं किसमें, इम्यून रिस्पॉन्स में, हमारे बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, पैथोजन को किल करते हैं, ठीक है। तो लेट्स से, लेट्स से कि ये जो हमारा ऑर्गन एक्स था, ये ऑर्गन में किसी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, यहाँ पे ये बैक्टीरिया प्रेजेंट है जो कि इस ऑर्गन को इन्फेक्ट कर रहे हैं। अब लिम्फ जो है ये लिम्फ कैपिलरीज में एंटर करेगा, ठीक है, लिम्फ कैपिलरीज में एंटर करेगा। तो हो सकता है यहाँ पे जो लिम्फ है, लिम्फ में जैसी ऑर्गन में बैक्टीरिया है ना, ऑर्गन जो है इन्फेक्टेड है, तो जो बैक्टीरिया होगा ना, हो सकता है लिम्फ तो गया कैपिलरीज में और कुछ बैक्टीरिया भी इस लिम्फ कैपिलरीज में एंटर कर जाएंगे। हो सकता है भाई ऑर्गन अगर इन्फेक्टेड हो, ऑर्गन में किसी तरह का इन्फेक्शन हो, किसी तरह का पैथोजन प्रेजेंट हो, तो वो पैथोजन लिम्फ के साथ साथ ये पैथोजन भी लिम्फ कैपिलरीज में एंटर कर जाएगा और फिर लिम्फ के साथ होते हुए, ठीक है, यहाँ से होते हुए लिम्फ वेन में जाएगा, ठीक। और उसी तरीके से जो बैक्टीरिया है वो भी इस तरीके से जा रहा है। अब ये बैक्टीरिया वेन में एंटर कर गया तो दिक्कत है, क्योंकि फिर ये जो इन्फेक्शन है बॉडी के बहुत जगह पे फैल जाएगा, एक जगह से दूसरी जगह बैक-, बैक्टीरिया चला जाएगा, इन्फेक्शन स्प्रेड होगा। तो क्या होता है देखो, जैसे ये बैक्टीरिया एंटर करेगा ना लिम्फ कैपिलरीज में, फिर लिम्फ वेसल में, तो ये आके मिलेगा पहले लिम्फ नोड पे। लिम्फ नोड उस बैक्टीरिया को पकड़ेगा, लिम्फ नोड जो है उस बैक्टीरिया को पकड़ेगा, बोलेगा भाई साहब आप कहाँ जा रहे हो। हाँ, लिम्फ नोड जो है वो एक तरीके से चेक पॉइंट है, ठीक है। जैसे यहाँ पे बैक्टीरिया आया, लिम्फ नोड में बहुत ज़्यादा मात्रा में डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट होते हैं, तो भाई लिम्फ नोड तो फिर उन बैक्टीरिया को छोड़ता नहीं है, अच्छे से उनको मज़ा चखाता है, उन बैक्टीरिया को किल करता है, हमारे बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। तो इस तरीके से जो lymphatic system होते हैं वो इम्यून रिस्पॉन्स के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, इम्यून रिस्पॉन्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है, हमारे बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। ठीक, बात समझ में आई? चलिए, तो आई होप आपको यहाँ पे lymphatic system का आइडिया हुआ होगा। एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो लिम्फ वेसल्स होते हैं, जो लिम्फ कैपिलरीज होते हैं, वो एक साइड से बंद होते हैं, ब्लाइंड एट वन साइड, ठीक है, एक साइड से बंद होंगे, यहाँ से ये बंद है, ठीक है। जैसे देखो जो हमारा कैपिलरीज है दोनों तरफ से ओपन है, इधर से भी ओपन है, यहाँ से भी ओपन है, लेकिन जो लिम्फ कैपिलरीज होते हैं ये यहाँ से बंद होते हैं, ठीक है, और यहाँ पे ओपन होते हैं, यहाँ पे ओपन होते हैं, ठीक। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा, मैं यहाँ पे बोल देता हूँ, आपके मन में सवाल आ रहा होगा सर जब ये लिम्फ कैपिलरीज यहाँ पे क्लोज है तो ये लिम्फ एंटर कैसे कर रहा है इस लिम्फ कैपिलरीज में, ये जो बैक्टीरिया ये कैसे एंटर कर रहे हैं इस लिम्फ कैपिलरीज में? तो इसका एक अच्छा खासा एक्सप्लेनेशन है जो कि आपको उस चीज़ में नहीं घुसना है। इसका एक्सप्लेनेशन है, ठीक है, लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है, उतना डिटेल में मत घुसो, उतना इन्फॉर्मेशन आपको याद नहीं रखना है। बस समझ लो कि ये जो यहाँ पे किसी तरीके से कोई एक मैकेनिज्म से ये लिम्फ इसके अंदर घुस जाता है, बैक्टीरिया इसके अंदर घुस जाता है। मैं अगर वो एक्सप्लेन करने बैठा तो लेक्चर जो है बेफालतू में लंबा होगा, आपके सिलेबस में उतना है भी नहीं। मैं पहले ही आपको बहुत डिटेल में इस चीज़ को समझा रहा हूँ, तो इस छोटी सी बात को समझ लो कि कोई एक मैकेनिज्म होता है जिससे ये लिम्फ जो है और ये जो बैक्टीरिया है वो किसी तरीके से एंटर कर जाते हैं लिम्फ कैपिलरीज में, ठीक है। लेकिन इतना याद रखना, लिम्फ कैपिलरीज जो होता है ये ब्लाइंड होता है एट वन साइड और यहाँ पे खुलता है। ओके, चलिए, तो आई होप आपको इतना समझ में आया lymphatic system. ये मैं जितना आसान से हो सके ना उतना आसानी से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, ठीक है। ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है lymphatic system. Blood vascular system सोचो आप इतने लेक्चर्स में आप समझ के आ रहे हो, ब्लड के बारे में इतना कुछ पढ़ा, lymph blood vascular system, heart के बारे में पढ़ा, पूरा डबल Circulation पढ़ा, कितनी सारी चीज़ें पढ़ी, और lymphatic system में एक लेक्चर में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इतना समझ लीजिएगा कि lymphatic system अपने आप में एक चैप्टर है। यहाँ पे तो एक टॉपिक की तरह आप समझ रहे हो, तो मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश की है कि जितना छोटे से जितना आसान से आपको समझाने की कोशिश करूँ, मैं वो समझा रहा हूँ आपको, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
Moving on to the next slide. अब जो जो बातें की ना हमने उस चीज को थ्योरी में देख लेते हैं, रिटर्न में। Lymph is a colourless fluid containing specialised lymphocyte. Lymph क्या होता है? Plasma plus WBC. Plasma क्या है बताओ? मेनली वाटर है, 90 टू 92% वाटर है, ठीक है। और वाटर है मतलब कि कैसा होगा? कलरलेस होगा, वाइटिश होगा, ठीक है। लिम्फ क्या है? प्लाज्मा प्लस डब्ल्यूबीसी। तो लिम्फ भी कैसा होगा? कलरलेस होगा, ठीक है, क्योंकि प्लाज्मा जो होंगी वो भी कैसी होती है? येलोइश होती है थोड़ी, मेनली वाटर होती है। तो लिम्फ जो होता है वो भी कलरलेस होता है, थोड़ा सा स्लाइटली येलोइश होता है या वाइटिश होता है, लेकिन आपको इतना याद रखना है कि लिम्फ जो है वो कलरलेस है। फ्लूइड कंटेनिंग स्पेशलाइज्ड लिम्फोसाइट। देखो लिम्फ जो होता है डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा से बना है, डब्ल्यूबीसी में भी कौन सा डब्ल्यूबीसी? लिम्फोसाइट। तो इसीलिए हम कहते हैं lymph is a colourless fluid containing specialised lymphocyte. और लिम्फोसाइट क्या है? डब्ल्यूबीसी के कंपोनेंट्स है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, fluid which is present in the lymphatic system is called lymph. जो फ्लूइड lymphatic system में आप पढ़ रहे हो उसे हम लिम्फ कहते हैं। जो आप ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में जिस फ्लूइड के बारे में बात करते हो वो है ब्लड, ठीक है। ऑलराइट, चलिए, तो लिम्फ क्या है? ब्लड से ही आया है, ठीक है। ब्लड से आप बस आरबीसी और प्लेटलेट्स को माइनस कर दो तो जो बचा वही लिम्फ है, ठीक है। ऑलराइट, चलिए, as the blood passes through the capillaries in tissues, some water, some water यानी कि प्लाज्मा की बात हो रही है, along with many small water soluble substances, कुछ छोटे छोटे स्मॉल वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होता है, जैसे कि ग्लूकोज हो गया, ठीक है, ग्लूकोज हो गया, ठीक है, प्लाज्मा हो गया और डब्ल्यूबीसी हो गया, ये स्क्वीज कर देते हैं, बाहर निकल आते हैं। As the blood passes through capillaries in tissues, some water along with many small water soluble substances move out into the space between the cells of tissues. ठीक है, जो, जो यहाँ देखो ना, ये जो स्पेस है, ये जो स्पेस है सेल्स के बीच में, ठीक है, यहाँ जो ये जो स्पेस है, ये जो स्पेस है सेल्स के बीच में, टिश्यू के बीच में, इन सब स्पेस में ये जो पूरा का पूरा स्पेस है, ठीक है, ये जो पूरा का पूरा स्पेस है, यहाँ पे प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी और ग्लूकोज बाहर आ जाता है, ठीक है। ग्लूकोज को तो फिर सेल ले लेते हैं, तो बचा कौन? लिम्फ, ठीक है, मतलब बचा कौन? प्लाज्मा एंड डब्ल्यूबीसी, जिसे हम लिम्फ कहते हैं, ठीक। तो वही चीज यहाँ लिखा गया है, as the blood passes through the capillaries in tissues, देखो इन, इन कैपिल, एस, जैसे कि ये ब्लड पास करता है इन कैपिलरीज से होता हुआ टिश्यू के बगल में, ठीक है, टिश्यू के बगल में जो कैपिलरीज है उनसे ब्लड पास करता है, तो बाहर के तरफ इस, अ, कैपिलरीज से इस पोर के थ्रू प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी, ग्लूकोज बाहर आ जाते हैं, ठीक है, ओके।
ये जो बात की गई है स्मॉल वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस, इसे आप ग्लूकोज मान के चलो अपने आसानी के लिए, move out into the space between the cells of tissue leaving the larger protein and most of the formed elements in the blood vessels. जो कैपिलरीज थी इनके पोर से क्या-क्या बाहर आए बताओ? वाटर यानी कि प्लाज्मा आया, some small water soluble substances आए, ठीक है, ग्लूकोज आया और साथ ही साथ डब्ल्यूबीसी आया, ठीक है, डब्ल्यूबीसी आया। ऑलराइट, अब देखो क्या होगा, फिर साथ ही साथ कुछ स्मॉल प्रोटीन्स भी आएंगे। मैंने आपको कहा था स्मॉल प्रोटीन्स भी आएंगे, स्मॉल प्रोटीन्स, लार्ज प्रोटीन्स नहीं आ पाएंगे क्योंकि पोर जो है वो छोटा सा है, ठीक है। लार्जर प्रोटीन को छोड़ दिया जाएगा, leaving the larger protein, larger protein capillaries में ही रहेंगे और फॉर्म्ड एलिमेंट्स में से most of the formed element जैसे कि प्लेटलेट्स और आरबीसी नहीं आएंगे, लेकिन डब्ल्यूबीसी आ जाएगा, ठीक है। तो डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा और कुछ स्मॉल प्रोटीन्स है। स्मॉल प्रोटीन्स बहुत कम मात्रा में रहते हैं, ज़्यादातर डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा इन्हें आप एक साथ लिम्फ कहते हो। बट क्या लिम्फ में स्मॉल प्रोटीन्स होंगे? हाँ, कुछ कुछ स्मॉल प्रोटीन्स भी होते हैं, नेग्लिजिबल अमाउंट होते हैं, लेकिन होते हैं, ठीक है। ग्लूकोज को तो सेल ले लेगा, आपको पता है, सेल को एनर्जी चाहिए तो उसके लिए सेल ग्लूकोज को यूटिलाइज करेगा, तो सेल एनर्जी को, मतलब सेल जो है वो ग्लूकोज को ले लेगा, ठीक। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ते हो ना, तो ये जो आप, ये जो पूरा का पूरा स्टेटमेंट है ना, आपको बड़ा कंफ्यूज करता है। तो इस ही स्टेटमेंट को समझाने के लिए मैंने इतना ज़्यादा <laughs> खिचड़ी पका के आपको समझाया है, ठीक है। लेपा पोती करके एकदम हरा रंग, नीला रंग, लाल रंग, ब्राउन रंग से पूरा ये फिगर पढ़ा के समझाया है, ताकि आपको ये सेंटेंस अच्छे से क्लियर हो जाए, ये सेंटेंस, क्योंकि ये सेंटेंस ना मैं जब पढ़ रहा था, जब मैं इलेवेंथ में था, तो ये सेंटेंस मुझे भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करता था, समझ में नहीं आता था। एनसीईआरटी किताब ही ऐसा है, ठीक है, और डिस्टर्ब करता है। चलिए आगे देखिए, दिस फ्लूइड यानी कि लिम्फ की बात हो रही है, this fluid released out is called interstitial fluid और टिश्यू फ्लूइड। लिम्फ को इंटरस्टिशियल फ्लूइड या टिश्यू फ्लूइड भी कहते हैं, ठीक है। और इसी इंटरस्टिशियल फ्लूइड या टिश्यू फ्लूइड के थ्रू गैसेस का एक्सचेंज होता है सी ओ टू ओ टू का, जो कि मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. Student अगला पॉइंट देखिए, lymph has the same mineral distribution as that in plasma. देखो लिम्फ क्या है, प्लाज्मा प्लस डब्ल्यूबीसी। तो लिम्फ का जो मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन होगा ना वो प्लाज्मा से ज्यादा मिलेगा, क्योंकि लिम्फ भी तो प्लाज्मा प्लस डब्ल्यूबीसी है, ठीक है। तो lymph has the same mineral distribution of that in plasma. Exchange of nutrients जैसे कि glucose, gases etcetera between the blood and the cell always occur through this fluid, ठीक है। ओके, न्यूट्रिएंट जो है वो हमारा सेल ले लेता है, ग्लूकोज जो है मतलब सेल जो है वो ग्लूकोज को ले लेता है, ऑलराइट, गैसेस को लेता है, ऑक्सीजन को लेता है, सी ओ टू को छोड़ता है, और सी ओ टू जो है वो कहाँ, वापस से कैपिलरीज में एंटर कर जाती है और ब्लड डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है, राइट। देखो यहाँ पे देखो, ग्लूकोज आया, ग्लूकोज को ले लिया सेल ने, ऑक्सीजन को ले लिया सेल ने, और ऑक्सीजन को छोड़ा सेल ने, और ये ऑक्सीजन फिर कैपिलरीज में चला गया, ब्लड डीऑक्सीजनेटेड हो गया, ठीक है। एक और चीज यहाँ पे याद रखिएगा, ये जो ऑर्गन होंगे, ये जो सेल होंगे, ये सेल बहुत सारे नाइट्रोजनस वेस्ट सब्सटेंस को भी प्रोड्यूस करते हैं ड्यूरिंग मेटाबॉलिक एक्टिविटी, ठीक है। ये जो नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं, सब्सटेंसेस जो होते हैं, ये फिर यहाँ लिम्फ में आ जाते हैं, ठीक है, टिश्यू फ्लूइड में आ जाते हैं और इस लिम्फ कैपिलरीज में एंटर करते हैं वो wasteful substances, nitrogenous wasteful substances, और ये फिर इस तरीके से लिम्फ नोड से होते हुए यहाँ वेन में आ जाते हैं, ठीक है। नाइट्रोजनस वेस्ट जो होता है, नाइट्रोजनस वेस्ट जो सब्सटेंस होता है, वो जब सेल के मेटाबॉलिक एक्टिविटी के समय बनता है तो उस नाइट्रोजनस वेस्ट को हटाने के लिए, यहाँ से सेल से हटाने के लिए, ठीक है, ये lymphatic system ही मदद करता है। तो ग्लूकोज ले लेगा सेल और सेल अपना नाइट्रोजनस वेस्ट सब्सटेंस जो होता है उसको छोड़ देगा, ठीक है, बाहर छोड़ देगा लिम्फ में, टिश्यू फ्लूइड में, और यही नाइट्रोजनस वेस्ट सब्सटेंस जो होते हैं वो एंटर कर जाते हैं लिम्फ के साथ साथ, कहाँ एंटर करते हैं, इस लिम्फ कैपिलरीज में, ठीक। तो ये भी एक पॉइंट ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। ये तो हमने बात कर ली थी, ये भी बात कर ली थी, ये भी बात कर ली थी, राइट। फिर हम क्या, हाँ, फिर हम ये बात कर रहे थे कि lymph has the same mineral distribution as that in plasma, exchange of nutrient gases etcetera between the blood and the cells always occur through this fluid. इस लिम्फ फ्लूइड के थ्रू ही एक्सचेंज होता है, ठीक है। चलो, an elaborate network of vessels called the lymphatic system collects this fluid, यानी कि लिम्फ, लिम्फ यहाँ पे जहाँ पे भी दिस फ्लूइड दैट फ्लूइड लिखा है ना, वो लिम्फ की बात हो रही है। An elaborate network of vessels, जो लिम्फेटिक कैपिलरीज होती है, लिम्फ कैपिलरीज, लिम्फ वेसल्स होती है, उन सबको एक साथ हम lymphatic system कहते हैं। लिम्फ नोड भी lymphatic system में इन्वॉल्व होता है। क्या करता है, कलेक्ट करता है लिम्फ को and drains it back to the major veins, जो वेन्स है वहां तक पहुंचा देती है, which is responsible for the immune responses of the body, ठीक है। Alright, immune responses of the body, ये जो आपका जो लिम्फ, लिम्फ नोड है, जो lymphatic system है, वो इम्यून रिस्पॉन्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। किस तरीके से रिस्पॉन्सिबल होता है मैंने आपको दिखाया था, यहाँ देखे थे ना आपने किस तरीके से ये बैक्टीरिया जो है इसमें एंटर करता है लिम्फ कैपिलरीज में, लिम्फ वेसल तक, लिम्फ नोड में जैसे ये बैक्टीरिया पहुंचता है, बैक्टीरिया का बैंड बजा दिया जाता है, ठीक है। चलो, तो आई होप आपको इतना समझ में आया। Lymph is also an important carrier for nutrients and hormones. Lymph के थ्रू न्यूट्रिएंट्स एंड हार्मोन्स को भी कैरी किया जाता है, ठीक है। और फिर उस न्यूट्रिएंट और हार्मोन को वेन्स में लाके रख दिया जाता है, और फिर जो न्यूट्रिएंट है और जो हार्मोन है वो नॉर्मल जो हमारा जो नॉर्मल Circulatory system है उसमें एंटर कर जाता है।
ब्लड में एंटर कर जाता है न्यूट्रिएंट एंड हार्मोन। लिम्फ से होता हुआ न्यूट्रिएंट एंड हार्मोन कहाँ जाएगा? वेन्स में ही जाएगा। और वेन्स न्यूट्रिएंट और हार्मोन को कहाँ तक लेके जाएगा? हार्ट तक लेके जाएगा। और हार्ट से फिर ये न्यूट्रिएंट एंड हार्मोन जो हमारे नॉर्मल Circulatory system होता है उसमें एंटर कर जाएगा। ठीक, ये जो चीज़ है ना, इसको मैंने स्पेशली यहाँ पे पिंक कलर में लिखा है क्योंकि ये चीज़ मैं आपको जब डाइजेशन एंड अब्जॉर्प्शन पढ़ाऊंगा वहाँ समझाऊंगा। अभी के लिए बस रीडिंग कर लो। Fats are absorbed through lymph, lymph के थ्रू ही फैट्स को एब्जॉर्ब किया जाता है in the lacteals present in the intestinal villi. इस चीज़ को आप अभी फैक्ट की तरह याद कर लो, इस चीज़ को समझाऊंगा मैं डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन में। यहाँ पे आपको नहीं समझ में आएगा, वहाँ पे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. अब स्टूडेंट बात करते हैं स्प्लीन की। ठीक है, स्प्लीन लिम्फ नोड, जो कि एक तरह का लिम्फ नोड है। Spleen is known known to be the largest lymph node of body. Largest lymph node body का कौन है? स्प्लीन है। It is the blood bank of the body, इसको blood bank of the body भी कहते हैं। ठीक है, ब्लड बैंक है। ये रहा lymphatic system, देखो यहाँ पे lymphatic system बनाया है पूरा बॉडी में, आप देख लो एक बार। और ये रहा स्प्लीन। स्प्लीन कहाँ होता है? स्टमक के लैटरल साइड होता है। ठीक है, जहाँ आपका स्टमक है ना, वहीं पे लैटरल साइड स्टमक के पीछे की तरफ थोड़ा सिचुएटेड होता है स्प्लीन। ठीक है, ये जो स्प्लीन है, स्प्लीन को ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी भी कहते हैं। ठीक है, जो आरबीसी जो डिस्ट्रॉय हो गई है उनका ग्रेवयार्ड होता है स्प्लीन। ठीक है, ओके। और यही स्प्लीन में इस आरबीसी को क्या किया जाता है? डाइजेस्ट किया जाता है, डिस्ट्रॉय किया जाता है। तो इसलिए spleen is the graveyard of RBC. जो आरबीसी डैमेज्ड हो गई है ना, डैमेज्ड, उनका तो अब काम नहीं है, तो उनको कहाँ लाके छोड़ दिया जाता है? स्प्लीन में। स्प्लीन क्या है? ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी है। और इसी स्प्लीन में जो डैमेज्ड आरबीसी है उनको डाइजेस्ट किया जाता है, उनको डिस्ट्रॉय किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। Spleen originates from embryonal mesoderm, यानी कि सीधा सीधी ये बोलने की कोशिश की गई है कि स्प्लीन का जो स्प्लीन जो है वो मीजोडर्मल इन ओरिजिन होता है। ठीक है, जो एम्ब्रायनल जर्म लेयर आपको पता है, मीजोडर्म, एंडोडर्म, एक्टोडर्म, तो स्प्लीन किससे ओरिजिनेट होता है? मीजोडर्म से। तो स्प्लीन का ओरिजिन जो है वो मीजोडर्मल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, फंक्शंस देखते हैं स्प्लीन का। Moving on to the next slide. बस ये लास्ट पार्ट है, इसके बाद ये लेक्चर खत्म है। ठीक है, देखो functions of spleen. Its macrophage, spleen में जो मैक्रोफाज होते हैं, स्पेशलाइज सेल होते हैं मैक्रोफाज, इनका काम क्या होता है? इनगल्फ और phago phagocytize and destroy worn out blood cells, pathogens and cell debris. ठीक है, जो स्प्लीन तक, स्प्लीन क्या है? एक तरह का लिम्फ नोड है ना, तो स्प्लीन तक पता है आपको, लिम्फ नोड में मैंने आपको दिखाया था किस तरीके से बैक्टीरिया पहुंचता है, तो बैक्टीरिया का बैंड बजा दिया जाता है। उसी तरीके से उस स्प्लीन तक अगर किसी तरह का ब्लड सेल पहुंचा, वॉर्न आउट ब्लड सेल, मतलब कि जो डैमेज ब्लड सेल है, ठीक है, ब्लड सेल जो डैमेज्ड है, या फिर ऐसे पैथोजन जैसे कि बैक्टीरिया पहुंचा स्प्लीन तक, या सेल का कुछ कचरा है, सेल का कुछ एक हिस्सा है जो टूट कर अलग हो गया, उस सेल का वो कचरा है, सेल डिब्री है, उन सबको फैगोसाइटाइज करता है, ठीक है, इनगल्फ करता है और डिस्ट्रॉय कर देता है। जैसे ये देखो, जो स्प्लीन में एक स्पेशलाइज सेल होता है मैक्रोफाज, ठीक है, समझ लो ये मैक्रोफाज है, ठीक है, यहाँ पे इसके आजू बाजू ये स्प्लीन है, ये पूरा का पूरा स्प्लीन है। मैं एक, मैं एक आपको एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन दे रहा हूँ। ये स्प्लीन है, स्प्लीन के अंदर ये मैक्रोफाज सेल है, ठीक है। यहाँ पे एंटर किया, क्या बताओ, यहाँ पे एंटर किया छोटे छोटे वॉर्न आउट ब्लड सेल या फिर किसी तरह का बैक्टीरिया, पैथोजन या सेल डिब्री। तो ये जो मैक्रोफेज है, मैक्रोफेज या ये क्या करता है, इनको इनगल्फ कर लेता है इस तरीके से, इस तरीके से ये जितने भी डिब्री है इसको खा लेता है, इस तरीके से मुंह फाड़ के ऐसे आ करके खा लेता है, खा लेता है, इनगल्फ कर लेता है, ठीक है, फैगोसाइटाइज इसको कहते हैं। और जैसी ये जो डिब्री है, सेल डिब्री, ब्लड सेल या पैथोजन मैक्रोफाज के अंदर आ गए, फिर ये केमिकल सिक्रीट करता है मैक्रोफाज, ठीक है, स्पेशलाइज सेल, और इन सबको डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। तो ये एक फंक्शन है स्प्लीन का, ठीक है। स्प्लीन में स्पेशलाइज सेल होता है मैक्रोफाज, ऑलराइट, जो कि फैगोसाइटोसिस करते हैं, फैगोसाइटाइज करते हैं। स्प्लीन एम्ब्रायनल स्टेज में, जब एम्ब्रायनल स्टेज में होते हो आप, तो स्प्लीन क्या करता है, प्रोड्यूस करता है आरबीसी, आरबीसी को प्रोड्यूस करने का काम करता है, ओके। चलिए, some antibodies are synthesized here, antibodies भी बनाता है, एक तरीके से इम्यून रिस्पॉन्स में इन्वॉल्व है ना, ठीक है, तो एंटीबॉडीज भी बनाएगा। स्प्लीन स्टोर्स आयरन, आयरन को भी स्टोर करता है ये। तो ये कुछ फंक्शंस है स्प्लीन के। तो यहाँ पे हमने lymphatic system को कंप्लीट किया और साथ ही साथ हमारा ये जो चैप्टर है बॉडी फ्लूइड एंड Circulation, ये भी खत्म होता है। आई होप आपको ये चैप्टर अच्छे समझ में आया होगा। मैंने अपनी पूरी कोशिश की जितने आसान तरीके से हो सके उतने आसान तरीके से समझाने की, ठीक है। तो फिर मिलता हूँ मैं आपसे किसी और चैप्टर में, ठीक है, किसी और दूसरे चैप्टर में। अभी तक सोचा नहीं है कौन सा चैप्टर पढ़ाऊंगा, वीडियो डालूंगा तो आपको पता चल जाएगा। तो यहीं पे ये जो लेक्चर है और ये जो चैप्टर है बॉडी फ्लूइड एंड Circulation होता है समाप्त। मिलता हूँ मैं आपसे अगले चैप्टर में, तब तक के लिए bye, thank you, take care.